यूँ तो होली का नाम लेते ही ब्रज की होली की याद ताज़ा हो जाती है, लेकिन अवध की होली को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। होली के मौके पर पूरा देश रंगों से सराबोर है। ऐसे में भगवान राम की नगरी अयोध्या इससे अछूती कैसे रह सकती है। होली का त्यौहार आते ही पूरा अवध होली का त्यौहार आते ही पूरे अवध पर रंगों की खुमारी सिर चढ़कर बोलने लगती है, जिसकी शुरुआत बसंत पंचमी से हो जाती है। बसंत ऋतु के शुरू होते ही फागुनी बयार अयोध्या की फिजा को ऐसे बदल देती है जैसे अयोध्या का त्रेतायुगीन वैभव लौट आया हो। अयोध्या अपने आराध्य प्रभु श्री राम के आँगन में रंगों से सराबोर हो जाने को बेचैन हो जाती है। होली के दिन तो मानो अयोध्या ने एक नया श्रृंगार कर लिया हो। यहाँ के मठ मंदिरों में फगुआ गीतों के साथ रंगों और फूलों की होली हर किसी का मन मोह लेती है। हर तरफ हर्षोल्लास का ऐसा वातावरण शायद ही कहीं और देखने को मिलता है। अयोध्या में इस बार की होली बेहद खास है। इस बार की होली रामलला वाली है, क्योंकि भगवान श्री राम का मंदिर अब बनकर तैयार होने वाला है। अगले साल होली से पहले ही जनवरी माह में रामलला अपने मंदिर में भक्तों को दर्शन देंगे। अपने आराध्य प्रभु श्री राम के मंदिर से प्रसन्न यहाँ के संत महंत मठ मंदिरों में भगवान राम के सामने फूल गुलाल से खूब होली खेल रहे हैं। हर छोटे बड़े मठ मंदिरों में होली की अलौकिक छटा मन को मोह ले रही है। अयोध्या के महत्वपूर्ण मंदिरों में शुमार चाहे वो कनक भवन हो, हनुमानगढ़ी हो या जानकी भवन, राम वल्लभा कुंज हो, हर जगह होली की धूम दिखाई दे रही है। आप ये देख सकते हैं कि संत महंत इस मंदिर में एकत्रित होकर अपने आराध्य प्रभु श्री राम के दरबार में और उनके विग्रह के साथ में फूलों की होली खेल रहे हैं। ये अद्भुत नज़ारा अयोध्या का है, इसीलिए अवध की होली का एक अपना खास महत्व है, जहाँ पर भक्त और भगवान साथ साथ होली खेलते हैं और इस रंगोत्सव को फूलोत्सव के रूप में मनाते हैं, रंगोत्सव के रूप में मनाते हैं और जो एक आपसी भाईचारे, सौहार्द, विश्व शांति का संदेश होता है, वो अयोध्या के मठ मंदिरों से निकलकर पूरे विश्व को जाता है। ये अयोध्या की होली का बेहद खूबसूरत नज़ारा है। आप ये देख सकते हैं कि संत महंत आपस में किस तरह से अटखेलियाँ करते हुए एक दूसरों पर फूलों की वर्षा कर रहे हैं।